आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Question है the point on x-axis equidistance from 0.5,0 and minus 1,0 तो हमें यहां पर दे रखा है x-axis है ठीक है तो हमने यहां पर यह x-axis ट्रॉक कर ली ठीक है यह है x-axis यहां पर कोई point दे रखा है ठीक है यह हमने यहां पर मान लिया origin है ठीक है इसके coordinate के हैं 0,0 तो यहां से एक point P दे रखा है minus 1,0 यह है point Q तो यहाँ पे कोई point दे रखा है यह point है वो इन दोनों point से equidistance है तो मैंने यहाँ पे assume कर लिया यह कोई point है R ठीक है यह equidistance है इन दोनों point से P से भी और Q से भी तो मैंने इसके coordinate यहाँ पे assume कर लिये X,Y है ठीक है तो अब हमें यह X,Y यह है धोनों co return ठीक है तो । अब अगर यह जो R है basically, यह पॉंट है यह midpoint है यह q और p का क्यूंकि अगर यह दोनों जगह से equidistance है q से भी इसकी distance equal है, p से भी इसकी distance equal है, ठीक है q से और p से इस point R की distance कैसे है equal है तो यह basically यहां पर midpoint होगा, तो अब अगर हमें यहां पर 2 point दे रखे हो, ठीक है, और इनका midpoint भी दे रखा हो, तो midpoint के coordinate कैसे हम find करते हैं, तो x, y यह कैसे क्या होगा, equal to, यह इसका x coordinate और इसका x coordinate ठीक है, minus 1 plus 5 and divide by 2 करते हैं, ऐसे y x इसका coordinate 0 plus यहां पर y का coordinate 0 divide by 2, ओके, तो यह क्या ह हो जाएंगे, basically coordinate यह क्या coordinate हो जाएंगे, यहां पर 4y2,車यद 0y, 2, तो और 0 ही हो जाएगा, तो finally जो r हमने यहां पर point अचुम किया था, जिसके coordinate हमने x, y माने थे, जिसके जो coordinate होंगे, यह क्या होंगे, 2, 0 होंगे, और यह 2, 0 हमारा answer है, अब अगर option देखेंगे, तो option first में हमें 2,0 दे रखाया, तो उप्शन फर्स्ट एजबर और राइट आंसर, थेंक यू क्लासिक्स टुट्वल से लेके नीट आयाईटी जेही मीन्स और एडवांस के लेवल तक तस मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेटा या वाच्साप कीचे अपने डाउट्स 8444 पर